नमस्ते, देखते हैं आपके पर्सन की करंट फीलिंग क्या है, क्या सोच रहे हैं वो। I hope आपने लाइक कर दिया होगा, यूनिवर्स को ग्रेटिट्यूड सेंड कर दिया होगा। तो स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग। क्या सोच रहे हैं वो और इस रिश्ते की एनर्जी क्या है। एक कार्ड हमें यहाँ पर मिल चुका है। हो सकता है कि ज़रा भी एडजस्ट नहीं करते हैं वो। और देखते हैं क्या एनर्जी है उनकी। The answers, okay, the answers you need are coming. और यहाँ पर है कम्युनिकेशन is की। आप दोनों के बीच में जो प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन है कि आप बैठकर आमने सामने बात करें। जिन भी सवालों के जवाब आप ढूंढ रहे हो वो आपको बहुत जल्द मिलने वाले हैं। हो सकता है ये आपकी भी एनर्जी हो सकती है, आपके पर्सन की भी हो सकती है। कुछ चीज़ें ऐसी है जो डामाडोल हो रही है, कुछ चीज़ें ऐसी है जो एड्रेस करना बहुत ज़रूरी है। हो सकता है पिछले कुछ हफ्तों से कुछ ठीक नहीं चल रहा आप दोनों के बीच में, हो सकता है बातचीत तो बिल्कुल भी नहीं हो रही है। कुछ बातें ऐसी है जिनको इग्नोर करना भी आपके लिए ज़रूरी है। अगर आपके पर्सन आज आपसे बात भी नहीं कर रहे तो ये इंसान मन ही मन आपसे वादा कर रहा है जैसे कि कि वो आपसे बात करके रहेंगे, जो भी प्रॉब्लम है वो उसके ऊपर सोल्यूशन ढूंढ कर रहेंगे। अब ये इंसान कोई गलत फहमी में नहीं रहना चाहते और ना ही जल्दबाजी में कोई गलत एक्शन लेना चाहते हैं। सोच समझ कर एक्शन लेना चाहते हैं आपके पार्टनर। और जैसे कि आपके पर्सन चाहते हैं कि आप उनके ऊपर ट्रस्ट करें, वो आपको सही तरीके से समझाना चाहते हैं कि हालात क्या है, उसके ऊपर क्या सोल्यूशन निकालना ज़रूरी है। ये जो हालात चल रहा है आज आप दोनों के रिश्ते में, हो सकता है कि ये ऐसे हालात है जहाँ पर आप दोनों को भी एक दूसरे के ऊपर ट्रस्ट करना भी ज़रूरी है और पुरानी बातों से let go करना भी ज़रूरी है। कुत्ते बहुत भौंकते हैं गाइस, कुत्तों को आपको इग्नोर करना होगा। आपके पर्सन को भी ये फील हो रहा है कि जो समय है ये ऐसा समय है कि वो जो कुछ भी फील कर रहे हैं आपके लिए वो आपको बताया जाए। इस इंसान को भी कहीं ना कहीं ये फील हो रहा है कि वो बहुत कुछ फील करते हैं आपके लिए, लेकिन हर बार वो अपने दिल की बात छुपा रहे हैं। हो सकता है वो हिम्मत नहीं कर पाते हैं आपसे बात करने की, या इस इंसान का स्वभाव ही कुछ ऐसा हो सकता है कि वो हर बार फील तो करते हैं लेकिन छुपाते हैं आपसे, ऐसा हो सकता है। किसी किसी के लिए बहुत कम लोगों के साथ ऐसा भी रेजोनेट करेगा कि कोई नई व्यक्ति, ठीक है, आपसे बात करने की कोशिश कर सकते हैं इन दिनों, नए दोस्त बन सकते हैं आपके। किसी किसी के लिए आपको लेकर कोई गॉसिप भी कर सकता है, जो भी आपके ऊपर जेलस है, जो हेट करते हैं आपको, या या जो नहीं चाहते कि आपकी ज़िंदगी में खुशी आए, वो आपको लेकर कुछ गॉसिप भी कर सकते हैं। किसी किसी के लिए तो हो सकता है कि आने वाले फुल मून तक सब कुछ ठीक हो जाए आप दोनों के रिश्ते में।
जो गलत फहमियाँ हैं वो भी दूर हो जाए और आप दोनों के बीच में बातचीत हो जाए। क्योंकि यहाँ पर कॉल टेक्स्ट आ सकता है, बहुत स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग यहाँ पर चांसेस है कि उनका कॉल टेक्स्ट आपको आ सकता है। या किसी किसी के लिए ऐसा भी हो सकता है कि अगर आप दोनों के बीच में कोई नोकझोंक हुई है, ठीक है, अगर आप रूठ गए हो, अगर आपने ब्लॉक कर दिया है इस इंसान को, तो आपको अनब्लॉक करना चाहिए। हो सकता है कि वो आपसे बात करना चाहते हैं लेकिन आपने ब्लॉक करके रखा है। आपकी पर्सन शायद लॉन्ग डिस्टेंस में अगर है तो वो ट्रैवल करके हो सकता है आपसे मिलने के लिए आए, या कुछ ना कुछ नए नए आइडियाज़ ढूंढ सकते हैं वो, कैसे आपसे बात करें, कैसे मैसेज करें। आने वाले समय में किसी इवेंट में जा सकते हैं आप, या सोशल हो सकते हैं, बातचीत बड़ी हो सकती है किसी के साथ। और जानते हैं क्या एनर्जी मिलती है। ओके, the tower की एनर्जी है। डेफिनेटली मिसकम्युनिकेशन हो या कोई गलत फहमियाँ हो, इसकी वजह से हो सकता है कि रिश्ता टूटने की कगार पर हो किसी किसी के लिए, या ऑलरेडी रिश्ता टूट गया है, बातचीत बंद है, ब्लॉक कर दिया है, और ये सब जो कुछ भी हो रहा है वो सिर्फ आप दोनों के बीच में कोई तो गलतफहमी हुई है या कम्युनिकेशन से ही लेकर कुछ तो प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है, या हो सकता है वो बिल्कुल आपको वक्त नहीं दे रहे थे। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे भी हो सकते हैं कि कोई तीसरी व्यक्ति हो, ठीक है, जिसकी वजह से आप दोनों के बीच में झगड़े लगे हैं। अगर आप परेशान हो रहे हो उनके बिना तो वो भी बेहद परेशान है आपके बिना। और इस रिश्ते का टूटने का जितना गम आपको है आपके पर्सन को भी है, और वो भी इस वक्त बिल्कुल भी खुश नहीं है। डेफिनेटली हो सकता है कि इंसान खुद आपको छोड़कर जा चुका है, या आप दोनों के बीच में कोई भी कांटेक्ट नहीं है, नो कांटेक्ट सिचुएशन हो सकती है। अगर कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि आप नहीं जानते कि इस इंसान आपसे बात करना बंद क्यों कर दिया, या अगर आप दोनों के बीच में ब्रेकअप हो चुका है, या बिना बताए ये इंसान आपकी ज़िंदगी से दूर चला गया है, तो आपको इसका जवाब मिलने वाला है कि इंसान क्यों आपसे दूर चला गया। ठीक है, ये इंसान जो आपसे दूर चला गया तो उसका जो जवाब है आपको बहुत जल्द मिलने वाला है कि इस रिश्ते में आज तक इस इंसान ने अगर कुछ गलती भी की है तो वो क्यों की है, ऐसी क्या वजह थी कि उस इंसान को आपसे दूर जाना पड़ा। उस हर बात का जवाब आपको मिलेगा। और और एक कार्ड उछल कर आ चुका है, एक न्यू बिगिनिंग यहाँ पर होने वाली है। डेथ की एनर्जी है। बहुत हिम्मत के साथ वो एक न्यू बिगिनिंग करना चाहते हैं क्योंकि ये इंसान खुद परेशान है। आप दोनों के बीच में जो भी हालत है वो भी जैसे अंधेरा सा फील कर रहे हैं आपके बिना। आप भी अंधेरा सा फील कर रहे हो, वो इंसान खुद भी अंधेरा सा फील कर रहा है। उस इंसान को भी ऐसा लगता है कि एक नया सवेरा इस रिश्ते में होना चाहिए। किसी किसी के लिए तो ये रिश्ता पूरी तरीके से ख़त्म हो चुका है और अब एक न्यू बिगिनिंग होने वाली है। बहुत ही पावरफुल, बहुत ही स्ट्रेंथ के साथ ये इंसान आपकी ज़िंदगी में वापस आ रहा है या आ रही है। और एक न्यू बिगिनिंग है यहाँ पर। आज चाहे आप दोनों के बीच में जो भी टेंशन है, जो भी परेशानी है, वो सारे मिटने वाले हैं। यहाँ पर बटरफ्लाई दिखाई दे रही है, ट्रांसफॉर्मेशन यहाँ पर है, बदलाव, खुशी आपसे जुड़ी है, हैप्पीनेस। इस इंसान का हैप्पीनेस जैसे कि गायब है ना कि वो सिर्फ आपके सपने देखते हैं, तो उनको पता है कि उनका फ्यूचर आपके साथ ब्राइट है। कुछ लोग अगर आप मैरिड हैं और फिर भी आप एक दूसरे से दूर हो, या आप दोनों का जो रिश्ता है वो डिवोर्स तक पहुंच गया है, बिल्कुल डरना नहीं है आपको, क्योंकि ये इंसान आपसे बात करेंगे और ना कि सिर्फ बात करेंगे तो बहुत जल्द अगर आप मैरिड हैं तो आपके घर में बेबी भी आ सकता है। अगर आप शादीशुदा है और आपकी कोई ऐसी विश है तो बहुत जल्द आपकी विश कंप्लीट होने जा रही है। और ट्रांसफॉर्मेशन तो डेफिनेटली यहाँ पर है, ठीक है। और दिक्कत है कि जो दिल में है वो आपसे बोलते नहीं हैं। और बॉटम में देखो कैसी एनर्जी है। इस इंसान को आपकी पर्सनालिटी बेहद पसंद है। आप जिस तरह से दिखते हो, जिस तरह से आप शाइन करते हो, जिस तरह से खुद को कैरी करते हो, आपका ड्रेसिंग स्टाइल हो, आपकी हेयर स्टाइल हो, हर चीज़ इस इंसान को बहुत ज़्यादा इम्प्रेस करती है। इस इंसान की नज़र में आप एक ऐसे व्यक्ति हो कि जिनके साथ वो शादी कर सकते हैं। और किसी किसी के लिए आप ऑलरेडी मैरिड हो सकते हैं और बहुत जल्द आपके घर में खुशखबरी आने वाली है। इतना कुछ आपके लिए फील करते हैं लेकिन वो बोलते नहीं हैं और इस वजह से आप दोनों के बीच में ये दरार आई है। बोलना चाहते हैं आप वो उस इंसान को जैसे खुद की गलती का एहसास हो रहा है कि वो बोलेंगे ही नहीं तो वो जो फील करते हैं आपके लिए वो बातें आप तक पहुंचेगी कैसे। बहुत ज़्यादा आपको देख रहे हैं या आपकी प्रोफाइल देख रहे हैं, आपको मिस कर रहे हैं। आप उस इंसान की नज़रों से हटते नहीं हो और ड्रीम करते हैं कि आप उनके जीवन साथी हो, ज़िंदगी भर आप दोनों साथ रहें, यही आपके पर्सन चाहते हैं। अब हम कैंडल से जानते हैं। I hope आपने लाइक कर दिया होगा। देखते हैं, कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं आप में कि आपने बहुत इंतज़ार किया आपके पर्सन के, चाहे वो बात करने का इंतज़ार हो, ठीक है, चाहे अगर लॉन्ग डिस्टेंस में है, और जैसे कि आपके पर्सन खुद उस इंतज़ार को ही ख़त्म करना चाहते हैं, वो इंतज़ार की जो घड़ियाँ हैं। शादी को लेकर बातचीत हो रही है उनके घर में, ऐसा हो सकता है, या ये वाइस वर्सा भी हो सकता है कि आपके घर में शादी को लेकर बड़े चर्चे हो रहे हैं, ठीक है, आपके लिए रिश्ते आ रहे हैं, ऐसा भी हो सकता है। या किसी किसी के लिए ऐसा हो सकता है कि नए दोस्त बना रहे हैं, या इनका कोई काम ऐसा हो सकता है जहाँ पर कुछ नेटवर्क बढ़ाना चाहते हैं। किसी किसी के लिए कोई पी आर टीम में हो सकते हैं। कुछ तो ऐसा है कि पर्सन बड़ा अट्रैक्शन सा फील कर रहे हैं, वो आपको देखे जा रहे हैं। हो सकता है कि इस इंसान के लाइफ के डिसीजन कोई और ले रहा था, या ये आपका भी हाल हो सकता है कि आप खुद के डिसीजन खुद नहीं ले पा रहे थे, इस वजह से बहुत दिक्कत का सामना आप दोनों को करना पड़ा। तो वो जो ताकत इस इंसान के अंदर होनी चाहिए कि वो खुद के डिसीजन खुद ले, तो वो ताकत इस इंसान के अंदर आ रही है। हो सकता है कि इस इंसान ने हर वक्त दूसरों की बात मानी या दूसरों को वो अधिकार दे दिया कि वो इनके लाइफ के डिसीजन ले, और यही इंसान सबसे बड़ी गलती कर रहा था कि किसी ऐसे व्यक्ति के ऊपर डिपेंड था जो इस इंसान को सही मार्गदर्शन, ठीक है, सही गाइड नहीं कर रहे थे, और उस वजह से शायद आप दोनों के बीच में दूरियां बढ़ती गई या किसी ने जानबूझकर इन दूरियों को बढ़ाया है। आपके पर्सन भी लगातार आपको देख रहे हैं, आप भी उनको देख रहे हो, चाहे वो सोशल मीडिया के ऊपर नज़र रख रहे हो आप, लेकिन दोनों का जो झुकाव है वो एक दूसरे की तरफ है। दोनों भी आज एक ऐसे सिचुएशन में हो कि दोनों भी एक दूसरे के लिए बहुत सोच रहे हो, ओवर थिंकिंग कर रहे हो। ऐसा भी हो सकता है किसी किसी के लिए कि आपके पर्सन के घर में कोई love बर्ड्स है, वो इंसान चाहे ईगो में आकर हो सकता है आपसे बात ना कर रहे हो, चाहे जो भी सिचुएशन रही है, ये इंसान आपके बिना नहीं रह सकते। ऐसा भी हो सकता है किसी किसी के लिए कि एक अलग ही मोड़ आए इस रिश्ते में, या ऐसी कोई बात आपको पता चले जो आप आज तक इस इंसान के बारे में नहीं जानते थे। कोई ऐसी बात जो आप जानते हैं, आपको पता चल सकता है कि अगर आज तक ये इंसान आपसे बुरा व्यवहार कर रहा था या आपसे दूर भाग रहा था तो क्यों, कुछ भी ऐसा हो सकता है। कोई स्निकी एनर्जी भी हो सकती है किसी किसी के लिए। हर बात हर किसी के साथ रेजोनेट नहीं करेगी, लेकिन हाँ, किसी की बुरी नज़र भी हो सकती है इस रिश्ते पर। आपको किसी की बुरी नज़र लगी है, आ, कोई फीमेल ऐसी हो सकती है जो बड़ी जेलस है आपके ऊपर, आए दिन आपकी हेल्थ ख़राब होती है, सर दर्द होता है आपको, बड़ी बुरी नज़र हो सकती है। तो सबसे पहले आपको नज़र उतारना है। बहुत लोग यहाँ पर ऐसे कि शादीशुदा हो आप, हार्डशिप भी बना है यहाँ पर, प्यार बहुत है आप दोनों के बीच में, और अगर आप शादीशुदा नहीं भी हैं तो बहुत जल्द आप दोनों की शादी भी हो सकती है, क्योंकि रिश्ता बहुत आगे जाने वाला है। आपका घर बसेगा दोनों का, और आप दोनों की ज़िंदगी बड़ी खुशहाल सी गुजरने वाले हैं। कुछ निगेटिविटी ज़्यादा घेर लेती है, ऐसा हो सकता है। सबसे पहले नज़र उतार लो आप, ये ज़रूरी है। कुछ चीज़ें कछुए की चाल से चल रही है, बहुत ही धीरे धीरे ग्रो नहीं हो रही है आपकी लाइफ में, चाहे वो आपके करियर को लेकर बात हो, चाहे इस रिश्ते को लेकर बात हो, बहुत ही स्लो, धीरे धीरे चीज़ें आगे बढ़ रही हैं। हर चीज़ का एक डिवाइन पर्पस होता है, आपको फिक्र नहीं करनी है। नहीं हो रहा है आपकी फेवर में कुछ, तो इसके पीछे कोई ना कोई डिवाइन पर्पस है, तो फिक्र करने की आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आज नहीं तो कल सब कुछ ठीक होने वाला है। आपका इंट्यूशन जो कुछ भी आपको बोल रहा है, आपको अपने इंट्यूशन की सुनना ज़रूरी है। या अगर आपके पर्सन के बारे में भी बोला जाए तो इस इंसान को बहुत ज़रूरत है अपने इंट्यूशन की सुनने की। दूसरों की बातों में आने से अच्छा है कि इंसान अपने इंट्यूशन की सुने, उसकी अंतरात्मा उसको क्या कह रही है, क्या वो इंसान सही कर रहा है, गलत कर रहा है, ठीक है। जब इंसान अपने अंतर्मन की सुनता है ना, तो फिर उसको बहुत आसान हो जाता है आगे डिसीजन लेना। तो हो सकता है अगर आप ऐसा कुछ कर रहे हो, अपने अंतर्मन की बात नहीं सुन रहे हो, तो यहाँ पर ज़रूरत है कि आप अपने अंतर्मन की आवाज़ सुनें। किसी किसी के लिए बहुत झगड़े हो रहे हैं, और किसी किसी के लिए जैसे कंपटीशन सा फील हो रहा है आपको, या आपके पर्सन को कोई कंपटीशन सा फील हो रहा है, कंपटीशन आप देना चाहते हो, ऐसा भी हो सकता है कि स्टूडेंट है आप में कोई किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो, आपके पर्सन स्टूडेंट हो सकते हैं, वो किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो, तो कुछ बर्डन सा भी हो सकता है। आपको कोई बर्डन हो रहा है, आपके पर्सन को कोई बर्डन हो रहा है, कोई नेगेटिव थॉट्स बहुत ज़्यादा हावी हो रहे हैं। ये एनर्जी पहले भी आई है कि नेगेटिव थॉट्स तो है, कोई तो विश आपकी है, कोई विश कंप्लीट हो सकती है बहुत जल्द, या कोई कंप्लीशन जैसे कि यहाँ पर आ रहा है। हो सकता है कोई इच्छा थी आपकी कब से और वो इच्छा पूरी नहीं हो रही थी, तो यहाँ पर इच्छा पूरी होते हुए नज़र आ रही है गाइस। वो इस रिश्ते को लेकर भी हो सकता है, या आपके पर्सन की कोई ऐसी इच्छा हो सकती है, चाहे वो जॉब को लेकर हो, किसी एग्ज़ाम को लेकर हो, हो सकता है उन्होंने कोई शर्त रखी हो आपके सामने, ऐसा भी हो सकता है। नो डाउट यहाँ पर ये जो दूरियाँ हैं वो ख़त्म होने जा रही है, लेकिन आपको भी बड़े समझदारी के साथ इस इंसान को समझना है। ये इंसान क्या कहना चाहते हैं, उनकी क्या दिक्कत है, ऐसी कौन सी प्रॉब्लम है जिसकी वजह से वो बड़े अपसेट सा फील कर रहे हैं। आपको भी इस इंसान को समझना ज़रूरी है, क्योंकि आपके पर्सन खुद बहुत अपसेट भी हो रहे हैं। किसी किसी के लिए ऐसा हो सकता है कि इस इंसान ने कुछ बोल दिया आपको, कुछ हर्ट कर दिया, एक रिग्रेटफुल एनर्जी में तो है, लेकिन वो टेंशन भी होती है कि वो कैसे आपसे बात करे। तो ये वक्त है कि आपको इस इंसान को समझना बहुत ज़रूरी है। इस इंसान की दिक्कत को, इस इंसान की सिचुएशन को समझना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। किसी किसी के लिए तो इस रिश्ते में कुछ भी बचा नहीं है, फिर भी एक नई आस है यहाँ पर, एक न्यू बिगनिंग डेफिनेटली होने वाली है। चाहे ये इंसान आपको छोड़कर जा चुका है, फिर भी ये रिश्ता नए तरीके से शुरुआत होते हुए नज़र आ रही है। कि चाहे जो भी हुआ है, आपके पर्सन आपसे दूर नहीं जाना चाहते। कुछ गलतियाँ इस इंसान की भी हो सकती हैं। I hope आपको रीडिंग पसंद आई है। Like and subscribe. मिलते हैं अगली रीडिंग में। के लिए। बाय।